प्यारे बच्चों, ये इस टॉपिक का लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 16। मतलब आप ये कह सकते हैं कि एक्सरसाइज के अंदर 16 क्वेश्चन दे रखे हैं SL Arora के अंदर, 16 क्वेश्चन EMI के last topic self and mutual inductance के ऊपर दे रखे हैं। क्वेश्चन आपसे कह रहा है calculate the mutual inductance between the two coils if a current 10 ampere in the primary coil changes the flux by 500 weber per turn in the secondary coil. हर चीज का अपना मतलब है, हर चीज एक सिग्निफिकेंस देती है। ये जो इतने वेबर का फ्लक्स है ये सेकेंडरी कॉइल का है, और आपसे कह रहा है calculate the mutual inductance between the two coils. Solution यहाँ लिखते हैं, ये लिखा देखो सॉल्यूशन। आपसे mutual inductance पूछा है, बता देंगे mutual inductance कितना होगा, ठीक है। आपसे कह रहा है if a current of 10 ampere in the primary coil changes, 10 ampere जो है वो प्राइमरी कॉइल के अंदर करंट चेंज हो रही है, ठीक है। 10 ampere in the primary coil changes the flux, 10 ampere की करंट जो है फ्लक्स चेंज कर रही है 500 वेबर पर टर्न का सेकेंडरी कॉइल के अंदर। सेकेंडरी का डेटा दे रखा, सेकेंडरी कॉइल ऑफ 200 टर्न्स, ठीक है। तो सेकेंडरी कॉइल का डेटा दे रखा, तो ये N2 आपके पास कितना है, 200 टर्न्स हैं, और N1 भी दे रखा है क्या, नहीं। Also determine the induced EMF across the across the ends of the secondary coil in 0.5 second. तो dt आपके पास जरूर दे रखा 0.5 सेकेंड। देखो ये वाली बात आ गई सामने 0.5 सेकेंड की। अब क्वेश्चन सॉल्व कैसे होगा, आपको पता है इंड्यूस ईएमएफ जब म्यूचुअल का केस होता तो होता है माइनस के M D I upon D T, और वही induce EMF is equal to होता है माइनस के एन। अगर मैं फ्लक्स चेंज के हिसाब से लिखूं तो वो ये होगा। सेकेंडरी की बात चल रही है, सेकेंडरी कॉइल के अंदर फ्लक्स चेंज हो रहा है, आपको पता है प्राइमरी के अंदर आप करंट को चेंज कर रहे हो, तो कुछ इस तरह का रिलेशनशिप आता है। दोनों इंड्यूस ईएमएफ है तो आप इनको इक्वेट कर सकते हैं। तो माइनस के M D I upon D T ये किसके इक्वल हो जाएगा, माइनस के N D phi upon D T के। डी टी से ये डी टी कट गया, माइनस से माइनस कट गया, तो M D I is equal to हो जाएगा एन डी फाई। देखो इंपॉर्टेंट फॉर्मूले के रूप में ये शक्ल ले लेता है, ये एक फॉर्मूला है M D I is equal to N D phi. ध्यान दें आप, एम दे रखा आपको नहीं, आपसे एम पूछ रहा तो एम निकालेंगे, यहीं से देख लो, एम आपको निकालना है डी आई, डी आई का मतलब चेंज इन करंट है। अब आपसे कह रहा है calculate the mutual inductance between the two coils if the current of 10 ampere in the primary coil changes. देखो 10 एम्पियर की करंट चेंज हो रही है प्राइमरी कॉइल के अंदर, तो ये डी आई की वैल्यू है, तो डी आई की वैल्यू कितनी है, 10 एम्पियर। एन मतलब नंबर ऑफ टर्न जो कि सेकेंडरी के अंदर आपको दे रखे हैं 200।
डी फाइव, डी फाइव मतलब चेंज इन फ्लक्स बोल रहा है भाई, 500 वेबर पर टर्न जो है फ्लक्स में चेंज आ रहा, 500 वेबर, देखो वैल्यू कितनी आ रही है, 500 वेबर आ रही है। आपसे कह रहा है, ठीक है ठीक है ठीक है, आपसे कह रहा है in the primary coil changes the flux by 500 weber per turn, by 500 weber per turn आ गए तो 500 वेबर पर टर्न की बात कर रहा है। पर टर्न का मतलब समझते हैं आप, पर टर्न बस यही हो गया, 500 वेबर पर टर्न यही है, 500 वेबर का एक तरह से फ्लक्स चेंज हो रहा है। तो आपके पास ये वैल्यू आ चुकी है, सॉल्व कर लो आप। देखो एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, तो आपके पास एम इज इक्वल टू कितना आ जाएगा, 200 की मल्टीप्लाई करनी है 50 से, तो तीन जीरो तो हो गया, पाँच दो दस, चार जीरो हो जाएंगे, चार जीरो को आप बोलते हो टेन की पावर फाइव, तो एम इज इक्वल टू आ जाएगा टेन की पावर फोर, सॉरी दो जीरो ये है, एक जीरो ये है, और पाँच दो दस से एक जीरो बन जाएगा, तो चार जीरो आ गए। तो ये आपके पास टेन की पावर फोर हेनरी का आपके पास कोफिशिएंट ऑफ mutual inductance आ चुका है। आपको ये समझ में आया डी फाइव, डी फाइव ये, ये आपको 500 दे रखा है वेबर पर टर्न, ठीक है। एन नंबर ऑफ टर्न कितने दे रखे थे, देखो वेबर पर टर्न 500 है, तो वो अगर आपके पास 200 टर्न है तो 200 टर्न में कितना फ्लक्स चेंज होगा, आप ऐसे भी हिसाब लगा सकते हैं 200 से मल्टीप्लाई करके, क्योंकि ये फाइव डी फाइव जो है ये वेबर है, एक, अ, वेबर पर टर्न दे रखा कितना 500, आपके पास टर्न कितने हैं टोटल 200, तो 200 से मल्टीप्लाई करके टोटल फ्लक्स निकल कर आ जाएगी, आप ये भी कह सकते हैं, या फिर टोटल फ्लक्स में चेंज कितना है वो आ सकता है। तो आपके पास एम आ चुका है जो कि 10 की पावर 4 आपको दे भी रखा है। आगे आपसे कह रहा also determine the induce EMF across the ends of the secondary coil. Secondary coil पर आपको इंड्यूस ईएमएफ बताना, तो इंड्यूस ईएमएफ का फॉर्मूला क्या होता है, induce EMF is equal to होता है माइनस के M D I upon D T, रखो वैल्यू माइनस, अब चूंकि इसके मैग्नीट्यूड की बात चलेगी तो ये प्लस हो जाएगा, तो एम की वैल्यू कितनी है टेन की पावर फोर, डी आई आपको कितना दे रखा है चेंज इन करंट आपसे कह रखा है टेन एम्पियर है, कितने टाइम में वो डी टी बताएगी जीरो पॉइंट फाइव, पॉइंट हटा देंगे एक जीरो बढ़ जाएगा, पाँच से काटेंगे पाँच दूनी दस बीस हो जाएगा, तो वैल्यू आ जाएगी बीस इंटू टेन की पावर फोर। सही करके लिखोगे, सही करके लिखोगे तो वैल्यू आ जाएगी टू इंटू टेन की पावर फाइव वोल्ट में। क्या यही आंसर आ रहा है क्या? देखो टू इंटू टेन की पावर फाइव वोल्ट। तो ये भी खत्म हो चुका है, लास्ट क्वेश्चन था इस पर्टिकुलर टॉपिक का। होप सो कि सब कुछ क्लियर हो गया होगा। सारे क्वेश्चन देख लें, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के सारे क्वेश्चन एक ही प्लेलिस्ट के अंदर हैं, सारे क्वेश्चन में प्रैक्टिस करें। अगर आप सारे क्वेश्चन में प्रैक्टिस कर लेते हैं तो भैया आप बहुत स्ट्रोंग हो जाओगे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के अंदर। ऐसे ही बाकी चैप्टर के भी न्यूमेरिकल है, तो आप सबको लगाओ, आपका बेस फाउंडेशन बहुत स्ट्रांग हो जाएगा। कोई माइकल लाल या माइकल लाली आपको पछाड़ नहीं सकती, पछाड़, समझ गए? आगे चलते हैं।